अस्सलाम वालेकुम। The Kerala story recently ये मूवी ट्रेंडिंग में है, जिसमें ये दिखाया गया है कि कैसे एक हिंदू लड़की को उसके धर्म का बुराई दिखाकर और एक मुस्लिम लड़के के साथ ज़बरदस्ती शादी करवा के आईएसआईएस जैसे टेररिस्ट ग्रुप को सौंप दिया जाता है। आज हम इस वीडियो में ये बात करेंगे कि क्या Islam, कुरान और हदीस इसका तालीम देता है? दूसरे के धर्म को बुरा भला कहना, ज़बरदस्ती किसी का शादी करवाना, ज़बरदस्ती या छल धोखे से Islam कबूल करवाना या टेररिज्म को बढ़ावा देना, क्या Islam ये सब करने का हुक्म या तालीम देता है? आइए देखते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान के सूरा नाम सूरा नंबर छः आयत नंबर 108 में फरमाते हैं, अल्लाह के सिवा जिन्हें ये पुकारते हैं तुम उनके प्रति अपशब्द के प्रयोग ना करो, ऐसा ना हो कि वे हद से आगे बढ़कर अज्ञानवश अल्लाह के प्रति अपशब्द का प्रयोग करने लगे। इस आयत से ये पता चलता है कि अल्लाह मुस्लिम्स को ये कह रहे हैं और हुक्म दे रहे हैं कि नॉन मुस्लिम जिसकी इबादत या पूजा करते हैं आप उनको बुरा भला नहीं कह सकते, ये हराम है। इस मूवी में जो दिखाया गया है कि एक मुस्लिम लड़की हिंदू लड़की के रिलीजन को बुरा भला कहती है, ये Islam के टीचिंग के मुताबिक बिल्कुल नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान के सूरा बकरा सूरा नंबर दो आयत नंबर 256 में फरमाते हैं, धर्म के विषय में कोई ज़बरदस्ती नहीं, हिदायत यानी सही बात गुमराही यानी गलत बात से अलग कर दी जा चुकी है। इस आयत से ये क्लियर हो गया है कि Islam में ज़बरदस्ती या बहला फुसला के धोखे से Islam एक्सेप्ट करवाना या कन्वर्ट करना हराम है। इस मूवी में जो दिखाया गया है कि एक लड़की हिंदू लड़की को बहला फुसला के ज़बरदस्ती कन्वर्ट करवाती है, ये Islam के टीचिंग्स के ख़िलाफ़ है और ये हराम है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान के सूरा निसा सूरा नंबर चार आयत नंबर उन्नीस में फरमाते हैं, ए ईमान वालो, तुम्हारे लिए ये जायज़ नहीं कि तुम औरतों से ज़बरदस्ती निकाह करके उनके वारिस बन जाओ। इसी तरह अबू दाऊद के हदीस नंबर 2092 में अबू हुरैरा बताते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि किसी भी शादीशुदा या कुंवारी लड़की की शादी बिना अनुमति के नहीं करवाना चाहिए। इस आयत और हदीस से पता चलता है कि किसी लड़की की शादी ज़बरदस्ती करवाना या उससे ज़बरदस्ती शादी करना Islam के ख़िलाफ़ है। इस मूवी में जो दिखाया गया है कि उस एक लड़की के साथ छल और धोखे से ज़बरदस्ती शादी करवाया जाता है, यह Islam के टीचिंग के मुताबिक बिल्कुल नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान के सूरा माइदा सूरा नंबर फाइव आयत नंबर बत्तीस में फरमाते हैं, जिसने किसी व्यक्ति को किसी के खून के बदला लेने या धरती पे फसाद फैलाने के अलावा किसी और कारण से मार डाला तो मानो उसने सारे इंसानों को मार डाला, और जिसने उसे जीवन प्रदान किया मानो उसने सारे इंसानों को जीवन प्रदान किया। इसी तरह अल्लाह कुरान के सूरा अनफाल सूरा नंबर आठ आयत नंबर सिक्सटी वन में फरमाते हैं, और यदि वो संधि और सलामती की ओर झुके तो तुम भी इसलिए झुक जाओ और अल्लाह पर भरोसा रखो। इस आयत से ये पता चलता है कि Islam सिर्फ टेररिज्म के ख़िलाफ़ ही नहीं बल्कि नॉन जुडिशियल किलिंग्स के भी ख़िलाफ़ है और पीस और जस्टिस को किस तरह बढ़ावा देता है।
इस मूवी में जितनी भी चीज़ें दिखाए गए हैं वो सारी गलत चीज़ें Islam के टीचिंग्स के अनुसार बिल्कुल भी नहीं है। हम इस बात पे नहीं जा रहे कि ये मूवी प्रोपेगेंडा है या नहीं, या इस मूवी में एक्टिंग कैसी है, या इसकी सच्चाई कितनी है, क्योंकि ख़ुद मूवी बनाने वालों ने भी ये एक्सेप्ट कर लिया है कि इस मूवी की प्रैक्टिकल लाइफ में उतनी सच्चाई है जितनी डेटॉल एड में डेटॉल से धुलाई के बाद बचती है। हम इस वीडियो में ये नहीं कह रहे हैं कि सारे मुस्लिम लोग सही हैं, लेकिन अगर कुछ लोग गलत है तो उनके गलतियों को बार बार उछाल कर पूरे समाज के सर पर डालना गलत बात है। बाकी Islam, कुरान और हदीस के टीचिंग्स हम सब के लिए सही है। Islam के टीचिंग्स को और अच्छी तरह जानने के लिए हमारे वीडियोस को ज़रूर देखें और कुरान का ज़रूर पढ़ें। किसी से सुनते हैं तो रेफरेंस को अच्छे से ज़रूर चेक किया करें। फ्री कुरान ट्रांसलेशंस के लिए हमें कांटेक्ट भी कर सकते हैं। कमेंट्स में अपने राय ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।